हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Delhi skill and entrepreneurship university के एप्लीकेशन form के बारे में बात करने वाले हैं। इसके एप्लीकेशन form जो है आउट हो रखे हैं, लास्ट डेट क्या है अप्लाई करने की, तो चलिए एक एक करके मैं आपको इसमें सारी चीज़ें बताता हूँ। सबसे पहले आपको D S E U dot A C dot in site पे विजिट करना है। जैसे आप विजिट करेंगे इस तरीके से पेज जो है ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की, all U G program and lateral entry to B Tech is, अगर हम बात करें तो क्या है फिफ्टींथ अगस्त, यानी पंद्रह अगस्त तक है। पूरा अभी आपके पास वन मंथ का टाइम है अप्लाई करने का। तो अगर आप यूजी प्रोग्राम में अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, फिफ्टींथ अगस्त लास्ट डेट है। और आपको डिटेल कहाँ से मिलेगी, इन्फॉर्मेशन बुलेटिन यहाँ पे आप देखेंगे under graduate degree and bulletin diploma programme, आपको इस पे क्लिक करके इन्फॉर्मेशन बुलेटिन को जो है डाउनलोड कर लेना है। अब देखिए हमने क्लिक कर लिया और ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन डाउनलोड हो गई। इसमें आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। सबसे पहले चीज़ वन टाइम रजिस्ट्रेशन फ़ीस है, आपको ये 600 प्लस ट्रांजैक्शन चार्जेस लगेंगे। ट्रांजैक्शन चार्जेस जो है मिनिमम अमाउंट होता है जो कि नॉर्मली लगता ही है, ठीक है। और उसके बाद अगर हम बात करें कोर्सेज कौन-कौन से हैं, ये भी इसी में मेंशन हैं। यहाँ पे सबसे पहले D S E U campus के बारे में हैगा, कैंपस कौन-कौन से हैं, सारे कैंपस के बारे में इसमें लिखा हुआ है। उसके बाद है programme offer, full time programme यहाँ पे सारे लिखे हुए हैं, जितने भी फुल टाइम प्रोग्राम में diploma in applied arts, diploma in architecture, diploma in automobile engineering, तो ये सारे प्रोग्राम आप देख सकते हैं। पार्ट टाइम प्रोग्राम में आप देख सकते हैं डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और मैकेनिकल इंजीनियरिंग। कोर्स वाइज भी अलग से वीडियो अपलोड कर दी जाएगी चैनल पे ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। एडवांस डिप्लोमा में आप देखेंगे इन ऑटोमेटिव, और अंडर ग्रेजुएट डिग्री में देखेंगे आप B A B S C, aesthetic and beauty therapy, B A digital media and design, B A Spanish, और इसमें आप देख सकते हैं बी बी ए कितने सारे टाइप्स के बी बी हैं, banking, financial service and insurance, facilities and hygiene management, retail management, automotive retail management और B com business process management, B S C data analytics, B S C medical laboratory technology, B B A hospital management, B M S e commerce operation, B M S land transportation, B C A bachelor of library science और ऑप्टोमेट्री। तो बैचलर के आप देख सकते हैं और उसके बाद ये बीटेक, तो ये सारे कोर्सेस हैं। उसके बाद इसका क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कहाँ कितने सीट्स है यहाँ पे मेंशन है। देखिए नंबर ऑफ सीट्स मेंशन है और उसके बाद जो है लोकेशन भी मेंशन है और ड्यूरेशन भी, तो कहाँ कहाँ ये कोर्स अवेलेबल है। आर्किटेक्चर का आप देख सकते हैं नंबर ऑफ सीट्स 40 है, ड्यूरेशन 3 ईयर्स है और लोकेशंस आपको यहाँ पे बताई हुई है, ठीक है। उसके बाद ऐसे ही जो है आप ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग का देखिए यहाँ पे दे रखा है। उसके बाद यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशंस है, आप जिस चीज़ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप इसमें देख सकते हैं। तो हम अलग-अलग वीडियोस में आपको मैं टॉपिक वाइज बता दूंगा ताकि आपका डाउट्स क्लियर हो जाए। चलिए अब आपको ये पता चल गया कि आपको कैसे चेक करना है, सीट्स कितनी है, ड्यूरेशंस कितनी है और किस किस कैंपस में वो कोर्स होता है। अब मैं इसके बाद जो है आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिखाता हूँ, क्योंकि हर कोर्स के लिए अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और ये भी प्रोस्पेक्टस में ही मेंशन है।
सारी चीज़ें आप जितनी भी इन्फॉर्मेशन देखना चाहते हैं सब आपको प्रोस्पेक्टस में ही देखने को मिलेगा। चलिए मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। जैसे देखिए यहाँ पे फुल टाइम डिप्लोमा प्रोग्राम आप करना चाहते हैं, ये सारे डिप्लोमा के लिए देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, simple candidate must have pass class tenth और equivalent and must have pass mathematics as a subject. तो यानी आप क्लास टेंथ पास होने चाहिए कम से कम, और दूसरी सबसे ज़रूरी चीज़ आपके पास मैथ्स एज अ सब्जेक्ट होना चाहिए क्लास टेंथ में, तो आप एलिजिबल हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए वो तो इंजीनियरिंग का हो गया। उसके बाद है यहाँ पे non engineering diploma programme, same यहाँ पे चीज़ें लिखी हुई है, candidates must have pass class tenth और इक्वलेंट। ठीक है, और डिप्लोमा इन फार्मेसी के लिए क्लास ट्वेल्थ आप पास होने चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और मैथमेटिक्स एज सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए। पार्ट टाइम के लिए यहाँ पे अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एडवांस डिप्लोमा के लिए अलग, और बैचलर डिग्री के लिए आप जिससे कि मान लीजिए देख रहे हैं बीए डिजिटल मीडिया डिज़ाइन, तो आपके मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, आप किसी भी स्ट्रीम से वो मैटर नहीं करता, तो आप एलिजिबल हैं। BBA banking financial service and insurance में आप देखेंगे मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए आपके क्लास ट्वेल्थ में, एंड उसके साथ फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके मैथ्स में भी होने चाहिए, तभी आप BBA banking financial service and insurance के लिए एलिजिबल हैं, अदरवाइज नहीं है। सेम आप देखेंगे बीबीए रिटेल मैनेजमेंट में भी आप तभी एलिजिबल हैं जब आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स क्लास ट्वेल्थ में होने चाहिए, और जिसमें से जो है सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके इंग्लिश में होना कंपलसरी है। अब उसके बाद देख लीजिए ऐसे ही बी कॉम के लिए सिंपल है, बीएससी डाटा एनालिटिक्स के लिए आपके क्लास ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट मार्क्स तो होने चाहिए, प्लस आपके जो है सेवेंटी परसेंट मार्क्स जो है मैथ्स में भी होने चाहिए टेन प्लस टू क्लास ट्वेल्थ में। तो इस तरीके से जो है आपको सारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, दोनों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करना है। अगर दो, जैसे अब ये है बीसीए के लिए देखिए बैचलर इन कंप्यूटर एप्लीकेशन, तो फिफ्टी परसेंट मार्क्स हैं जो आपके क्लास ट्वेल्थ में होने चाहिए, एंड प्लस में सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके मैथ्स में भी होने चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। ऐसे ही बैचलर ऑफ लाइब्रेरी साइंस करना चाहते हैं तो आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए और उसमें कम से कम आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ये सारी चीज़ देख पाएंगे। ठीक है, इस तरीके से आपको इसमें सारी चीज़ें चेक करनी है। तो आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ये आपके पास एक अच्छा मौका है अप्लाई करने का। ठीक है, और इसमें आप देखेंगे फ़ीस के बारे में अब डाउट आता है कि फ़ीस कितनी कितनी है। यहाँ पे क्राइटेरिया देख सकते हैं, मेरिट लिस्ट का फुल टाइम प्रोग्राम का यहाँ पे क्राइटेरिया बता रखा है, वेटेज दे रखा है। परफॉर्मेंस इन टेस्ट में सिक्सटी परसेंट एकेडमिक परफॉर्मेंस का, क्लास टेंथ का थर्टी परसेंट वेटेज है और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी का टेन परसेंट वेटेज है। और यहाँ पे दे रखा है यहाँ पे सारा चीज़ें, merit list full time diploma programme, फिर merit list for full time diploma. अब मैं आपको यूजी वाला दिखाता हूँ। सबसे ज़रूरी चीज़ क्राइटेरिया, For preparing the merit list for UG except BA digital media and design and BTech program को छोड़ के बाकी सारे यूजी कोर्सेज के लिए सेम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। क्लास ट्वेल्थ के आपको वेटेज दिया जाएगा, 80% जो वेटेज है वो क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स को आपको दिया जाने वाला है इसमें, ठीक है। और सी यू एट को 10% वेटेज दिया जाने वाला है और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी इसको भी 10% वेटेज जो है दिया जाने वाला है। तो टोटल ये 100%। अगला देखिए यहाँ पे more details on condition to award marks for C U at will be release on D U at website, sorry D S U website, ठीक है। अब criteria for B A digital media का यहाँ पे आपको बता रखा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो है full time programme, B tech, तो सारी चीज़ें आपको इसी में देखने को मिलेगी। अब उसके बाद जो है criteria for award marks for extra curricular activity, यहाँ पे आपको पॉइंट्स दे रखे हैं कि किस बेसिस पे आपको कितने मार्क्स जो है दिए जाने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि 10% है इसके लिए एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी। यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस प्रोस्पेक्टस में, मैं आपको ब्रीफ इसीलिए सारी चीज़ें एक एक करके बता दे रहा हूँ। अब चलिए हम इसमें यहाँ पे सीट्स देख लीजिए। दिल्ली रीजन कैंडिडेट्स के लिए 85% सीट्स हैं और आउटसाइड वालों के लिए 15% सीट्स है। रिजर्वेशन सेम है जो कि इससे रिजर्वेशन होता है, जैसे एससी के लिए 15%, एसटी के लिए 7.5% और ओबीसी के लिए ट्वेंटी फाइव, सॉरी, 27% और ईडब्ल्यूएस के लिए 10%, ठीक है। तो रिजर्वेशन क्राइटेरिया में कोई चेंजेस नहीं है, जो क्राइटेरिया है वही क्राइटेरिया आपका रिजर्वेशन क्राइटेरिया रहने वाला है, ठीक है। चलिए आगे और डिटेल्स में आपको ये रहे फुल टाइम प्रोग्राम सीट्स बता रखी है आपको किसमें कितनी सीट्स है, यहाँ पे दिल्ली की सीट्स बता रखी है, आउटसाइड दिल्ली की, और टोटल सीट्स भी बता रखी है और किस कैंपस में कितनी सीट्स है ये भी मेंशन है। तो आप देख सकते हैं जिस कोर्स में आप अप्लाई करना चाहते हैं उस कोर्स में आप देख पाएंगे कि कितनी सीट्स हैं, ठीक है। तो सीट्स को लेकर भी आपका क्राइटेरिया डाउट क्लियर हो गया होगा इसको देख के। फिर अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम, यहाँ पे आपको सारा सीट्स के बारे में यहाँ पे अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम बता रखा है। अब उसके बाद आप देख लीजिए फ़ीस, तो फुल टाइम डिप्लोमा फ़ीस यहाँ पे diploma in applied arts architecture, यहाँ पे सारे डिप्लोमा की फ़ीस दे रखी है। उसके बाद आपको जो है पार्ट टाइम डिप्लोमा फ़ीस दे रखी है, एडवांस डिप्लोमा की आपको यहाँ पे फ़ीस बता रखी है, और फुल टाइम प्रोग्राम वाले में ये भी आपको फ़ीस बता रखी है, और अंडर ग्रेजुएट डिग्री कोर्सेज़ की भी आपको फ़ीस बता रखी है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं और इस तरीके से आपको सारी इन्फॉर्मेशन इसमें देखने को मिल जाएगी। तो लगभग मैंने आपको इंपॉर्टेंट सारी चीज़ें बता दी है, और भी इन्फॉर्मेशन आपको कोर्स वाइज अलग से वीडियो बना दी जाएगी। Thank you.